क्या आपने कभी रोटी को इस तरीके से पानी में पकाया है और पकाने के बाद बहुत ही टेस्टी और यमी नाश्ता बनाया है? नहीं बनाया तो वीडियो पूरी देखिएगा, मैं किस तरीके से रोटी को पानी में पकाकर बहुत ही टेस्टी और यमी नाश्ता बनाने वाली हूँ, जो कि सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और इसे बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने ले लिया है एक बोल। तो यहाँ पर हम रोटी से तैयार करें नाश्ता, तो सबसे पहले हम आटा तैयार करेंगे। उसके लिए यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा मिक्सिंग बोल ले लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप के करीब आटा। इसमें डाल दिया है मैंने नमक स्वाद के अनुसार से, थोड़ा कम डाला है। साथ ही साथ एक चम्मच के करीब यहाँ पर मैंने तेल डाला है, तो कोई भी महक वाला तेल यहाँ पर नहीं डालना है। और इसे हम इस तरीके से पहले मिला लेंगे। मिलाने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक हार्ड सा आटा लगाना है। हमें हार्ड सा यहाँ पर आटा तैयार करना है, ये ध्यान रखना है। और यहाँ पर थोड़ा सा मैंने तेल डाल दिया जिससे कि आटा हमारा जल्दी से सॉफ्ट हो जाएगा। और इसके बाद इसे मैं रखती हूँ दस मिनट के रेस्ट के लिए। अगर आपके पास पहले से आटा तैयार है तो उस आटे से भी ये नाश्ता आप तैयार कर सकते हैं। बस आटा थोड़ा सा हार्ड होना चाहिए क्योंकि पानी में जाते समय वो टूटे नहीं। और यहाँ पर देख सकते हैं कि आटे को रखे हुए दस मिनट हो गए हैं और इसे मैं एक बार फिर से अच्छे से गूंद लेती हूँ और बिल्कुल क्लीन सा आटा हम बनाकर तैयार कर लेंगे। इसकी लोइयाँ निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने चार लोइयाँ निकाली है, तो दो लोगों के लिए नाश्ता है। तो जिस हिसाब से भी आप नाश्ता तैयार कर रहे हैं उस हिसाब से आप रोटियाँ तैयार कर सकते हैं, आटा ले सकते हैं। यहाँ पर मैं दो लोगों के लिए बना रही हूँ, तो यहाँ पर मैंने चार लोइयाँ बनाई है एक कप आटे से। और इसके बाद से हम बेल के तैयार करेंगे। तो जैसे नॉर्मली रोटी बेलते हैं बिल्कुल वैसे ही बेल लेना है। तो यहाँ पर मैंने रोटी को भी बेल कर तैयार कर लिया है और इसे मैं रख लेती हूँ प्लेट में। तो चार लोइयाँ हैं यहाँ पर, तो चार रोटियाँ मैं एक साथ ही बेल लेती हूँ, बार बार नहीं हमें बेलना पड़ेगा। इसके साथ ही यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में पानी डाल दिया है। तो यहाँ पर मैंने आधी कढ़ाई पानी ले रखी है, पानी थोड़ा ज़्यादा ही लेना है। पानी बॉयल हो चुका है और इस बॉयल पानी में हम डालेंगे बेली हुई रोटियाँ। तो एक एक करके यहाँ पर डालनी है और इसे केवल दो मिनट के करीब हमें इसे बॉयल करना है। दो मिनट में जो रोटी है हमारी बहुत अच्छे से बॉयल हो जाएगी और ये बॉयल होने के साथ साथ जो आटा है वो कच्चा नहीं रहेगा, अच्छे से पक जाएगा। तो यहाँ पर मैंने दो मिनट के करीब कवर करके रोटी को पकाया है। अगर आप चाहें तो साथ साथ भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप साथ साथ रोटियाँ डालेंगे तो टूट सकती हैं। तो यहाँ पर एक अगर एक एक करके डालते हैं तो यहाँ पर ये रोटियाँ टूटेंगी नहीं। तो यहाँ पर मैंने एक निकाल ली है, दो मिनट हो गए थे, दूसरी मैंने डाल दी है और दोबारा से मैं इसे कवर कर लेती हूँ। और जैसे जैसे हम रोटियाँ निकालते जाएंगे तो ये वाला जो प्रोसेस मैं कर रही हूँ ये करना है। तो यहाँ पर एक ब्रश की हेल्प से ऑयल लगा लेना है जिससे कि जो रोटी है बिल्कुल भी हाथ में चिपकेगी नहीं। तो तो यहाँ पर रोटियों के दोनों तरफ मैंने ऑयल लगा लिया है और अब इसके पतले पतले स्ट्रिप हमें कट करने हैं। और ये ऑयल लगाने से होगा क्या कि बिल्कुल भी स्ट्रिप जब हम कट करेंगे और इसे प्लेट में या किसी भी बर्तन में रखेंगे तो ये कभी भी नहीं चिपकेगी। तो देखिए मैं यहाँ पर पिज़्ज़ा कटर से इसे कट कर देती हूँ, बहुत ही आसानी से कट जाता है। आप चाहें तो इसे नाइफ से भी कट कर सकते हैं, जितना पतला जितना मोटा आप चाहते हैं वैसा कट कर सकते हैं। तो जैसे हम नमक पारे कट करते हैं बिल्कुल वैसे ही इसे कट कर लेना है। तो पतली पतली लंबी लंबी स्ट्रिप यहाँ पर मैं कट कर रही हूँ। तो सब तो सभी रोटियाँ इसी तरीके से तैयार करनी है।
और यहाँ पर जो ये नाश्ता बनने वाला है, आप सोच भी नहीं सकते कि कितना ज़्यादा टेस्टी, यमी और माउथ वाटरिंग होगा। तो इस तरीके से मैंने ये रोटियाँ कट कर ली है और इसे मैं प्लेट में निकाल देती हूँ तो आराम से निकल जाती हैं। देखिए चिपकती नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि हमने ऑयल कोट कर दिया है रोटियों के ऊपर, तो ये आपस में बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी। तो देखिए ये मैंने निकाल लिया है और दूसरी रोटी भी हमारी बॉयल हो चुकी है, तो वो भी मैं इस कढ़ाई में से निकाल लेती हूँ। और यहाँ पर देखिए दूसरी भी बॉयल हो गई है, तो इसे इस तरीके से मैं निकाल लेती हूँ ताकि पानी जो है कढ़ाई में ही रह जाए। और यहाँ पर तीसरी मैंने रोटी कढ़ाई में डाल दी है और सेम प्रोसेस से इसे कट करके तैयार कर लेना है। तो दो दो मिनट से ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। और देख सकते हैं कि हमारी रोटियाँ यहाँ पर सारी तैयार हो गई हैं, सभी को मैंने कट कर लिया है। और इस तरीके से ये हमारी पतली पतली सी आटे की स्ट्रिप बनकर तैयार हो गई है, जैसे मैगी चाउमीन होता है बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पर हमने आटे से तैयार किया है। मोटा पतला आपके ऊपर है, कैसा आप रखना चाहते हैं। साथ ही साथ जो ये स्ट्रिप हमने कट की है ये आपस में बिल्कुल नहीं चिपकेगी क्योंकि हमने ऑयल की कोटिंग कर दी थी। इसके साथ मैं यहाँ पर ले रही हूँ काफ़ी सारी सब्जियाँ। तो यहाँ पर मैंने प्याज लिए हैं, पत्ता गोभी है, गाजर है, शिमला मिर्च है, सभी को लंबा लंबा पतला पतला जूलियन के टाइप का मैंने कट किया है। साथ ही साथ दो हरी मिर्च है और यहाँ पर मैंने लहसुन ली है चार से पाँच कली बारीक कट करके। और इसके बाद मैंने डाल दिया है कढ़ाई में दो से तीन चम्मच के करीब तेल। तो अच्छे से तेल पूरी कढ़ाई पे हम लगा देंगे, जिससे कि जब ये नाश्ता हम तैयार करें तो जो हमने आटे को इस तरीके से कट करके रखा हुआ है स्ट्रिप, जब हम कढ़ाई में डालें तो कहीं भी चिपके नहीं। तो जब कढ़ाई गर्म हो जाएगी तो अच्छे से ये नॉन स्टिक की तरफ वर्क करेगी। इस तरीके से मैंने ऑयल की कोटिंग कर दी है। और इसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ लहसुन। तो यहाँ पर जो हमने लहसुन कट किया था वो इसमें डाल देते हैं। फ्लेम को ये नाश्ता बनाते समय बिल्कुल लो रखना है, नहीं तो जो नाश्ता है जल जाएगा। तो यहाँ पर मैंने दोनों चीज़ें डाल दी हैं। अगर आपके पास अदरक है तो आप यहाँ पर इस टाइम पर अदरक ग्रेट करके डाल सकते हैं, मेरे पास नहीं है तो मैंने पहले इसे भून लिया है। इसके बाद मेरे मैंने यहाँ पर अदरक का पेस्ट डाल दिया है। आप चाहें तो इसके बिना भी बना सकते हैं या ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर ऐड करनी है सब्जियाँ। तो जो भी सब्जियाँ आप डालना चाहते हैं वो इसमें डाल सकते हैं। तो मैंने जो जो कट की थी पहले मैंने ये मोटी मोटी सब्जियाँ डाली हैं जो कि पकने में थोड़ी ज़्यादा टाइम लेती है, दो से तीन मिनट। इसके बाद हम पत्ता गोभी बाद में ऐड करेंगे। तो फ्लेम को मीडियम रखते हुए इसे हमें दो मिनट के करीब अच्छे से फ्राई कर लेना है ताकि जो सब्जियाँ हैं गले नहीं लेकिन क्रंची हो जाएं। तो यहाँ पर जो सब्जियाँ हैं देखिए मैंने यहाँ पर फ्राई कर ली हैं। इसके बाद इन सब्जियों में मैं ऐड कर रही हूँ पत्ता गोभी। तो दो से तीन मिनट मैंने इसे फ्राई किया है और यहाँ पर ये मैंने पत्ता गोभी ऐड कर दिया है और इसे भी एक मिनट के करीब फ्राई कर लेते हैं। और इसके बाद हम इसमें मिलाएंगे बाकी सारी चीज़ें जिससे कि नाश्ता हमारा टेस्टी हो जाएगा। तो यहाँ पर जैसा कि आपको लग रहा है कि बिल्कुल हम चाउमीन जैसा जो ये सारा मिक्सचर है वैसा ही तैयार कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया टमाटो सॉस, चिल्ली सॉस, साथ में यहाँ पर डाल दिया है मैंने सोया सॉस और इसके साथ मैंने एक चम्मच यहाँ पर शेजवान सॉस डाला है, नमक डाला है और काली मिर्च का पाउडर डाला है। यहाँ पर जो भी सॉस मैं यूज़ कर रही हूँ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, जैसा भी आपको सॉस खाना पसंद है।
तो यहाँ पर मैंने सभी चीज़ें एक चम्मच, डेढ़ चम्मच ऐसे करके ही डाली है, ज़्यादा नहीं डाली है। देखिए मैंने इसे मिला लिया है। मिलाने के बाद जो हमने आटे के जो स्ट्रिप कट करके रखे थे वो डाल देंगे। तो आधा मिनट के करीब मैंने इसे मिलाया था ताकि जो सॉस है सभी सब्जियों में अच्छे से कोट हो जाए और पक, थोड़ी सी पक भी जाए। तो यहाँ पर देखिए जो हमने स्ट्रिप कट किए थे वो मैं इसमें डाल देती हूँ और देखिए आराम से ये ऐसे हम मिक्स कर लेंगे जिससे कि ये टूटे नहीं। तो इस तरीके से दो स्पैचुला लेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जो सारे सॉस हैं, मसाले हैं, वो सारे स्टेप पे अच्छे से लग जाए। तो जैसे चाउमीन बनाते हैं बिल्कुल वही यहाँ पर प्रोसेस हमें करना है, इस तरीके से मिलाना है। और इतना हेल्दी और इतना टेस्टी नाश्ता बनता है ये कि बच्चे क्या बड़े भी पसंद करेंगे इस नाश्ते को। आप इस तरीके से आप बना सकते हैं आटे का यह नाश्ता। साथ ही साथ यहाँ पर मैंने हरा धनिया भी ऐड कर दिया है, मिला देंगे और दो से तीन मिनट फ्राई करने के बाद जो हमारा ये आटे का नाश्ता है बिल्कुल तैयार हो गया है। तो इस तरीके से बहुत आसान तरीके से ये नाश्ता बना सकते हैं। देखिए मैंने इसे मिक्स कर दिया है और बिल्कुल ये तैयार है सर्व करने के लिए। और यहाँ पर कोई सोच भी नहीं सकता कि हमने ये नाश्ता आटे से बनाया है और इतना ज़्यादा हेल्दी और चटपटा ये नाश्ता बन के तैयार हुआ है। तो ज़रूर ट्राई कीजिए आटे का ये नाश्ता। बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन नाश्ता बन के तैयार हुआ है। नाश्ता ज़रूर ट्राई करें, फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करें, मेरे साथ कमेंट करके शेयर करें कि आटे के नाश्ते की रेसिपी कैसी लगी। और इस नाश्ते को आप सुबह शाम कभी भी बनाइए, आपको ये फील नहीं होगा कि आपने ये अनहेल्दी नाश्ता बनाया है, मैदे का चाउमीन यूज़ किया है। यहाँ पर हम गेहूं के आटे से नाश्ता बना रहे हैं तो कितना हेल्दी हो सकता है, कितनी सब्जियां हमने डाली हैं, आप सोच ही सकते हैं। तो अपने अपने घरों में ये नाश्ता ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी और आ, सबको आपके घर में ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।